नमस्कार, जय हिंद। पिछले 30 साल से एग्जाम में बार बार पूछे गए gk gs के क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। ये भारत के सभी एग्जामों में काम में आएंगे आपको। ये सभी क्वेश्चन पिछले 30 साल से बार बार पूछे जा रहे हैं। करते हैं इस वीडियो को बिना देर के हुए स्टार्ट। उम्मीद करता हूं आप सभी ऐसे ही प्रैक्टिस सेट चाहते होंगे तो वीडियो को लाइक कर देना यदि आपको प्रैक्टिस सेट क्वेश्चन चार ऑप्शन वाले चाहिए, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन चाहिए। ठीक है, पहला प्रश्न है कि अरुणाचल प्रदेश की स्थापना किस वर्ष की गई? अरुणाचल प्रदेश कब राज्य बना? क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो अरुणाचल प्रदेश की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सतासी, 1987 में। यहाँ पर option number B right answer हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश के लिए उन्नीस सौ सतासी में। माले किस देश की राजधानी है? माले इनमें से किस देश की राजधानी है? तो माले आपकी मालदीव की राजधानी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। माले जो है ये मालदीव की राजधानी है। ऑप्शन नंबर बी मालदीव यहाँ पर राइट आंसर। पीडीएफ का पूर्ण रूप क्या होता है? पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पीडीएफ का फुल फॉर्म होता है portable document format. Option number C portable document format PDF का फुल फॉर्म होता है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रीय खेल, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं बेसबॉल यहाँ पर राइट आंसर है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है baseball, option number A. Orang national park कहाँ पर स्थित है? ओरंग नेशनल पार्क इनमें से कहाँ पर स्थित है? ओरंग नेशनल पार्क स्थित है आपका असम में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर असम राइट आंसर हो जाएगा ओरंग नेशनल पार्क के लिए। क्रिकेट माई स्टाइल ये पुस्तक किससे संबंधित है? क्रिकेट माई स्टाइल ये पुस्तक इनमें से किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कपिल देव जी से संबंधित है क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी कपिल देव राइट आंसर है। दिल्ली स्थित जंतर मंतर को किसने बनवाया था? दिल्ली में स्थित जंतर मंतर को बनवाया था महाराजा जयसिंह द्वितीय ने। ऑप्शन नंबर ए महाराजा जयसिंह द्वितीय ने दिल्ली स्थित जंतर मंतर को बनवाया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर। राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड एनटीपीसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो एनटीपीसी जो बना था राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड <clears throat> ये बना था 1975 में। आपको कमेंट करके बताना है कि एनटीपीसी नवरत्न या महारत्न कंपनी है या नहीं। एनटीपीसी नवरत्न या महारत्न कंपनी है या नहीं, कमेंट करके आपको बताना है। एग्जाम में नवरत्न कंपनी और महारत्न कंपनियों के बारे में पूछा जाता है, आपको पता होगा। किस राज्य का लोकसभा में सबसे ज्यादा प्रतिनिधित्व है? तो लोकसभा की बात हो रही है, सबसे ज्यादा सीटें हैं आपकी यूपी उत्तर प्रदेश की। ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश की सबसे ज्यादा सीटें हैं लोकसभा। ऑप्शन नंबर सी सांसद, सबसे ज्यादा सांसद उत्तर प्रदेश से चुने जाते हैं।
टुंड्रा प्रकार की जलवायु किस महादेश में पाई जाती है? टुंड्रा प्रकार की जलवायु किस महादेश या महाद्वीप में पाई जाती है? राइट आंसर हो जाएगा Europe. Option number B, Europe महादेश में टुंड्रा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी। भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? भारत का उनतीसवें नंबर का राज्य कौन बना था? तो भारत का उनतीसवें नंबर का राज्य बना था आपका तेलंगाना। ऑप्शन नंबर डी, भारत का उनतीसवें नंबर का राज्य बना था तेलंगाना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर तेलंगाना राइट आंसर है। अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी इनमें से कौन सी है? अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी, अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी आपकी गुरु शिखर चोटी, ऑप्शन नंबर बी। ये अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर चोटी। जब लंदन में पहले पहले गोलमेज सम्मेलन बुलाई गई थी उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? सबसे पहली गोलमेज सम्मेलन जब बुलाई गई थी तो लंदन में जब सबसे पहली गोलमेज सम्मेलन बुलाई गई थी रैमसे मैकडोनल्ड, ये ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। Option number A Ramsay MacDonald उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। धन विधेयक कहाँ पेश किया जाता है? धन विधेयक कहाँ पर पेश किया जाता है? तो धन विधेयक लोकसभा में पेश किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा में धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है। ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन क्या कहलाता है? ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन तो ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन, जैसे कि कपूर जो है, कपूर भी सीधे ठोस से गैस में परिवर्तित होता है तो ऊर्ध्वपातन कहलाता है। गांधी सागर बांध किस परियोजना का हिस्सा है? गांधी सागर बांध, तो गांधी सागर बांध जो है आपका ये चंबल परियोजना का हिस्सा है। ऑप्शन नंबर सी, चंबल परियोजना का हिस्सा है गांधी सागर बांध। किस संविधान संशोधन विधेयक द्वारा संसद ने मतदान की आयु 21 से 18 वर्ष कर दी थी? तो 21 से 18 वर्ष कर दी गई थी इकसठवें संविधान संशोधन के तहत मतदान की आयु, ऑप्शन नंबर ए। गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो गुलाम वंश का आखिरी जो शासक था वो था आपका क्यूमर्स, ऑप्शन नंबर बी। गुलाम वंश का आखिरी शासक था क्यूमर्स, ऑप्शन नंबर बी। सबसे कम वन किस राज्य में पाए जाते हैं? तो सबसे कम वन जो पाए जाते हैं आपके हरियाणा राज्य में पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर डी। हरियाणा में सबसे कम वन पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर डी। दिल्ली सल्तनत के तहत कुल कितने राज्य वंशों ने शासन किया? तो दिल्ली सल्तनत के तहत कुल पांच राजवंशों ने शासन किया था, ऑप्शन नंबर बी, पांच राजवंशों ने। सबसे बड़ा स्तनधारी या मैमल कौन है? तो सबसे बड़ा स्तनधारी या मैमल आपका ब्लू व्हेल कहलाता है, ब्लू व्हेल मछली, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है? एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है kangaroo, option number C. Kangaroo एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है। तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? तो तुगलक वंश का आखिरी शासक था Nasiruddin Mahmud, option number C. Nasiruddin Mahmud Tughlaq वंश का आखिरी शासक था, ऑप्शन नंबर सी। संगमरमर का सूत्र क्या है? तो संगमरमर का सूत्र होता है C A C O three, option number A. C A C O three संगमरमर का सूत्र है, राइट आंसर हो जाए। भारत में आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो भारत में आजादी के समय कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो थे J B Kripalani ji, option number C. J B Kripalani ji आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर right answer. Project elephant Bharat में किस वर्ष शुरू किया गया था? तो प्रोजेक्ट एलिफेंट ये भारत में उन्नीस सौ बानवे में स्टार्ट हुआ था, ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बानवे में प्रोजेक्ट एलिफेंट को स्टार्ट किया गया था। निम्न में से कौन सा बांग्लादेश का एक बंदरगाह है? बहुत फेमस बंदरगाह। तो बांग्लादेश का बंदरगाह है आपका चटगांव बंदरगाह, ऑप्शन नंबर बी। चटगांव बंदरगाह ये बांग्लादेश का बंदरगाह है। आपको कमेंट करके बांग्लादेश की राजधानी बताना है क्या है। बांग्लादेश की राजधानी क्या है, इन्हीं में से एक ऑप्शन सही है। कमेंट करके बताना है कि बांग्लादेश की राजधानी क्या है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए। देखते हैं आप में से कितने लोग बांग्लादेश की राजधानी सही सही गैस करते हैं। यही चार ऑप्शन है, इनमें से सही आंसर। निम्न चोटियों में से कौन सी नेपाल हिमालय क्षेत्र में स्थित नहीं है? नेपाल हिमालय में नहीं आती। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए इनमें से नेपाल हिमालय में अन्नपूर्णा, लहोत्से और माउंट एवरेस्ट ये नेपाल हिमालय में आता है। कामेट पर्वत नेपाल हिमालय में नहीं आता, ऑप्शन नंबर ए। कामेट पर्वत नेपाल हिमालय में नहीं आता। निम्न में से कौन सा बांध बांध झारखंड में स्थित है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से मैथन बांध, ऑप्शन नंबर बी, ये झारखंड में स्थित है, मैथन बांध, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से किस भारतीय राज्य की सीमाएं उत्तर, दक्षिण, पश्चिम तीन दिशाओं से बांग्लादेश की सीमाओं को स्पर्श करती है? तो तीन दिशाओं से बांग्लादेश से घिरा हुआ है Tripura, option number D. Tripura तीन दिशाओं से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी त्रिपुरा। निम्न में से कौन सा बैराज या बांध भारत बांग्लादेश सीमा के सबसे नजदीक है? तो भारत बांग्लादेश सीमा के सबसे नजदीक जो बांध है यह आपका फरक्का बांध, ऑप्शन नंबर डी। फरक्का बांध भारत और बांग्लादेश सीमा के सबसे नजदीक है, ऑप्शन नंबर डी। बोकारो में इस्पात संयंत्र के सहयोग से क्या बनाया गया था? तो बोकारो में बोकारो में जो इस्पात संयंत्र बना है ये किसके सहयोग से बना है, माफ कीजिएगा। तो बोकारो का जो इस्पात संयंत्र है, स्टील फैक्ट्री है, ये बनी थी सोवियत संघ के सहयोग से, ऑप्शन नंबर बी, सोवियत संघ के सहयोग से। निम्न में से कौन सा शहर गंगा नदी के मार्ग पर स्थित नहीं है? गंगा नदी के मार्ग पर स्थित नहीं है तो पटना, प्रयागराज और कानपुर है। लखनऊ गंगा नदी के किनारे नहीं है, लखनऊ गंगा नदी के किनारे नहीं है।
निम्न में से कौन सा शहर कोरोमंडल तट के किनारे स्थित है? कोरोमंडल तट के किनारे। तो कोरोमंडल तट के किनारे यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, तूतीकोरिन स्थित है ऑप्शन नंबर डी, तूतीकोरिन कोरोमंडल तट के किनारे स्थित है option number D. Hill station Matheran किस राज्य में है? तो हिल स्टेशन माथेरान ये आपका महाराष्ट्र राज्य में पड़ता है, ऑप्शन नंबर बी महाराष्ट्र राज्य में है माथेरान। वन संरक्षण के संदर्भ में नवदन्य आंदोलन उन्नीस सौ सतासी में किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो नवदन्य आंदोलन ये वंदना शिवा के द्वारा शुरू किया गया था। नवदन्य वंदना शिवा के द्वारा शुरू किया गया था। सागर माथा किसका नेपाली नाम है? सागर माथा। तो सागर माथा ये आपका माउंट एवरेस्ट का एक नेपाली नाम है, option number A, Mount Everest का नेपाली नाम है सागर माथा। निम्न में से कौन सा शहर भारत के मुख्य भूभाग के सुदूर दक्षिण सिरे से सबसे दूर होगा? तो यदि आप बिल्कुल नीचे से देखेंगे, मतलब आप खड़े हो जाए विवेकानंद रॉक मेमोरियल सबसे नीचे कन्याकुमारी पर, वहां से सबसे दूर आपको पड़ेगा कौन सा? तो नांदेड़ शहर पड़ेगा सबसे दूर, बहुत ऊपर है Nanded. Option number C Nanded शहर सबसे दूर पड़ेगा। निम्न में से कौन सा तिलहन की श्रेणी के अंतर्गत नहीं आता है? तिलहन, ऑयल सीड, तो तिलहन में आपका ऊपर के तीनों आते हैं, सोयाबीन, तिल, मूंगफली। जई ये आपका तिलहन के अंतर्गत नहीं आता, सोयाबीन, तिल और मूंगफली आते हैं। निम्न में से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है? फॉसिल फ्यूल नहीं है, जीवाश्मों के द्वारा प्राप्त नहीं होता। तो जैव ईंधन जीवाश्म ईंधन नहीं है। पेट्रोलियम, बिटुमिन और डामर ये जीवाश्म ईंधन है, जैव ईंधन जीवाश्म ईंधन नहीं है। गोवर्धन मठ निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? गोवर्धन मठ, तो गोवर्धन मठ आपका जो है ये आपका पुरी में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए पढ़िए, पुरी यहां पर स्थित है Govardhan Math. Option number A Puri यहां पर राइट आंसर है। Tata iron and steel company जिसको टिस्को बोला जाता है, निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? टिस्को। तो Tata iron and steel company TISCO Jamshedpur में है। ऑप्शन नंबर डी जमशेदपुर में स्थित है टिस्को। शुक्र ग्रह के कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं? तो जो शुक्र ग्रह है उसके जो है प्राकृतिक उपग्रहों की संख्या है, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर शुक्र ग्रह के आपके शून्य प्राकृतिक, मतलब एक भी प्राकृतिक उपग्रह नहीं है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा शून्य। तो दो क्रमागत अमावस्याओं के बीच की अनुमानित अवधि कितने दिन की होती है? तो दो क्रमागत अमावस्याएं जो होती हैं उनतीस दशमलव पाँच अवधि होती है, उनतीस दिन, साढ़े उनतीस दिन करीब पकड़ लीजिए एक अमावस्या से दूसरे अमावस्या।
नब्बे डिग्री पूर्व यामोत्तर से होकर नहीं गुजरती। ये बताइए नब्बे डिग्री जो पूर्व यामोत्तर है किस देश से होकर नहीं गुजरती? देश हमारे दो पड़ोसी देश दिए हैं और दो हमारे राज्य दिए हैं। तो नब्बे डिग्री पूर्व यामोत्तर सिक्किम से नहीं गुजरेगा, सिक्किम से, बाकी बांग्लादेश, भूटान और मेघालय से होकर गुजरेगा। भौगोलिक क्षेत्र में प्रजातियों का विकास एक स्थान से शुरू होता है और अन्य क्षेत्र तक प्रसारित होता है, इसको क्या कहा जाता है? तो कई प्रजातियां एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती हैं, इसको अनुकूली विकिरण कहा जाता है, एडेप्टिव रेडिएशन कहा जाता है, अनुकूली विकिरण या एडेप्टिव रेडिएशन। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और तमिलनाडु राज्यों में जल का उपयोग अधिक होता है। किस प्रकार के जल का उपयोग अधिक होता है? तो पंजाब में, हरियाणा, राजस्थान में भूमिगत जल का उपयोग बहुत अधिक होता है। ऑप्शन नंबर ए, भूमिगत जल का उपयोग अधिक होता है। ऐसी भूमि, कौन सी ऐसी भूमि है जो पांच से अधिक सालों से ऊसर, मतलब जहां पर कृषि नहीं करी गई हो, लेकिन सुधार कार्यों के माध्यम से उसे कृषि योग्य काम में लाया जा सकता है। पांच साल से कोई खेती नहीं हो, लेकिन थोड़ा बहुत सुधार करके उसे खेती योग्य भूमि बनाया जा सकता है, उसको बोला जाएगा खेती योग्य बंजर भूमि। ऑप्शन नंबर सी, खेती योग्य बंजर भूमि। मैग्नीज का भंडार सुंदरगढ़ निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो सुंदरगढ़ जो स्थित है मैग्नीज का भंडार, ये आपका उड़ीसा राज्य में पड़ता है। ऑप्शन नंबर सी, उड़ीसा राज्य में। गोवा राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? गोवा एक बहुत छोटा सा है, आपको पता होगा राज्य। इसका क्षेत्रफल है तीन हजार सात सौ दो किलोमीटर स्क्वायर, तीन हजार सात सौ दो किलोमीटर या सैंतीस सौ किलोमीटर स्क्वायर में गोवा राज्य फैला हुआ है। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, कमेंट करके आपको इसका आंसर देना है कि निम्न में से किस राज्य के राज्य विधानमंडल में दो सदन हैं? राज्य विधानमंडल में इनमें से किस राज्य के दो सदन हैं? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।